Hey guys, तो इस वीडियो के अंदर बात करेंगे चैप्टर फोर cost of capital के बारे में। अगर तुम पहली बार पढ़ रहे हो ना तो भाई इसके अंदर तुम जो भी मैंने चीज़ें लिख रखी है ना वो भी साथ में लिख लेना, और अगर तुम वापस रिवाइज करने के हिसाब से देख रहे हो तो तुम्हें बहुत ही ईजी से रहेगा, बहुत अच्छे से हो जाएगा। ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना, ठीक है ना। और इस वीडियो को तुम लाइक करके सेव भी कर लेना ताकि तुम एग्जाम से डेढ़ दिन पहले भी इसे देख के रिवाइज कर सको बहुत ही अच्छे तरीके से। और जैसे अपन नए नए क्वेश्चंस करते हैं ना, सो उसके अंदर भी जो अपन को डिफरेंट चीज़ें, नई नई चीज़ें, नए कॉन्सेप्ट, नए फॉर्मुलेज, नए कैलकुलेशंस वगैरह मिलती है ना, वो भी मैंने इसके अंदर लिख रखी है, तो सोच लो तुम्हारे को इसके अंदर मज़ा ही आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। अपना चैप्टर का नाम है cost of capital. कॉस्ट क्या होता है? Whatever you ready to pay for using something is cost of debting, ये तो सिंपल सा है। capital क्या होता है? मनी और fund required in a business to run it, ठीक है ना। cost of capital क्या होता है भाई? जो अपन पैसा बिजनेस में यूज़ कर रहे हैं ना, बिजनेस में जो अपन पैसा यूज़ कर रहे हैं उसकी भी तो कोई कॉस्ट होगी। बिजनेस अब मान लो, देखो मेरा थोड़ा पढ़ाने का भी बिल्कुल अलग रहेगा तो तुम्हें मज़ा आएगा। अपन क्या है, एक बिजनेस करना चाह रहे हैं, सोचो तुम्हें बिजनेस कर रहे हैं, तुम पैसे कहाँ से लाओगे? या तो तुम्हारे पास खुद के पास रखे होंगे, वैसे अभी तो खुद के पास नहीं होंगे, मतलब खुद के लगाओगे घर पे से, या फिर तुम कहीं लोन वोन लेके, ठीक है ना। तो अपने पास ये सारी चीज़ें रहती है। अब हर चीज़ की एक कॉस्ट रहती है। जैसे मान लो capital है अपने पास और उनकी क्या क्या कॉस्ट रहती है। सबसे पहले अपने पास होती है इक्विटी शेयर्स, उसमें अपन को क्या कॉस्ट रहेगी कि अपन को डिविडेंड देना पड़ेगा, मतलब वह कंपलसरी नहीं होता, फिर भी एक होता है कि जब इक्विटी शेयर वाले पैसे दे रहे हैं तो वो देखते हैं डिविडेंड मिले और हमारे को हमारे शेयर का प्राइस बढ़ा मिले, ठीक है ना। और अपन को प्रेफरेंस शेयर में अपन को डिविडेंड देना पड़ेगा कंपलसरी। और फिर है डेप्थ, डिबेंचर्स। डिबेंचर के अंदर क्या है, अपन को इंटरेस्ट देना पड़ेगा, लोन के अंदर अपन को इंटरेस्ट देना पड़ेगा, और जो रिजर्व्स वगैरह है, जो अपनी रिटेन अर्निंग्स वगैरह है, या फिर जो अपन खुद से capital लगा रहे हैं, उस पर अपनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लगी। मान लो तुम खुद के घर से दो लाख रुपए लगा रहे हो, अब उसकी जगह तुम मान लो कहीं एफडी में भी लगवा देते तो भी तुम्हारे को पाँच छः परसेंट तो मिल ही जाते ना, तो वो तुम्हारी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो जाएगी, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। फिर अपनी cost of capital is that minimum required rate of return which is to be earn to keep capital intact, मतलब सेम। अगर तुम लोग मान लो डेप्थ है अपना दस परसेंट डिबेंचर है, अगर तुम दस परसेंट भी नहीं कमाओगे तो तुम डिबेंचर को कैसे पेमेंट करोगे, वो तुम्हारा लॉस में जाएगा। इसलिए तुम्हारे को दस परसेंट डिबेंचर में दस परसेंट तो कमाना ही कमाना पड़ेगा, ताकि तुम cost of capital या फिर जो तुम्हारी capital है डेप्थ की जो अमाउंट है वो मेंटेन रहे, सिंपल सी चीज़, ठीक है ना। अब क्या है, use of cost of capital. It is used in decision making regarding investment in project और business. Investment will be made only when rate of return is more than और equals to minimum rate of return. तुम्हारे को सिंपल सा है, इसके अंदर अपन डिसीजन मेकिंग करेंगे कि अपन कोई प्रोजेक्ट या बिजनेस में इन्वेस्ट करें ना करें। अब मान लो अपन लोग कोई प्रोजेक्ट या फिर कोई बिजनेस में अपन इन्वेस्ट कर रहे हैं, अब अपन को देख रहे हैं यार रेट cost of capital कितनी आ रही है और अपन कितना उससे कमा सकते हो। अब मान लो अपन उससे पंद्रह परसेंट कमा सकते हैं, लेकिन cost of capital अपनी दस आ रही है, <clears throat> तो ये बढ़िया बात है ना, अपन पाँच परसेंट एक्स्ट्रा कमा रहे हैं जो अपने पास आएगा। सो इसलिए अपन ये, और अगर मान लो अपन दस परसेंट ही कमा रहे हैं तो अपन ने जो कमाए वो अपन ने जिनके पैसे लगे थे उनको दे दिया, सिंपल सा ये चीज़ रहेगा। मतलब अपन को या तो जो एक्चुअल रेट ऑफ रिटर्न है उस तक तो कमा, जो cost of capital है एक्चुअल रेट उस तक तो कमानी है, या फिर उससे ज़्यादा कमानी है क्या, आर ओ आर, ठीक है ना, रेट ऑफ रिटर्न।
अब है cost of capital हमेशा अपन निकालेंगे परसेंटेज पर एनम में, मतलब पर एनम होगा, ठीक है ना। बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही सिंपल सा। Types of cost of capital दो तरह के टाइप है, separate cost of capital, overall cost of capital. Separate cost of capital में क्या है, cost of debt, cost of preference share, cost of equity share, cost of retained earning. इनको किससे डिनोट करते हैं, K D, K P, K E, K R. और दूसरी तरफ है ओवरऑल cost of capital, मतलब weighted average cost of capital, मतलब जो भी ये कॉस्ट है इनका वेटेड एवरेज कर देते हैं। कैसे करेंगे आगे बहुत ही अच्छे से मैं बताऊंगा, ठीक है ना। फिर अपना cost of debt K D, देखो डेप्ट क्या होता है, डेप्ट include bonds, debentures, deposit, long term debt, ये सब आते हैं अपन की केडी के अंदर। केडी भी दो तरीके के होते हैं डिबेंचर में, रिडेमेबल, इररिडेमेबल, ये तुम्हें पता ही होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। Debenture can be issued at par premium. देखो मेन चीज़ है कि डेप्ट को अपन है ना डिस्काउंट पे भी इशू कर सकते हैं, सिंपल सा। If debenture are redeemable then it is redemption period and price at the time of issue can be at par premium. अब तुम देख लो जब रिडेम्पशन होगा ना डिबेंचर्स का, वो अपन रिडेम्पशन कर सकते हैं या तो पार पे या प्रीमियम पे। अब तुम खुद ही सोचो, एक इन्वेस्टर है, मान लो तुम इन्वेस्टर हो, मेरी कंपनी है, तुमने दिए मेरे को सौ रुपये, अब मैं तुम्हारे को दो साल बाद दे रहा हूँ, तो तुम मेरे से सौ रुपये लोगे या उससे ज़्यादा लोगे? ये तो है नहीं नब्बे रुपये ले लोगे, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। फिर आप फ्लोटिंग एक्सपेंसेस और issue expenses all incurred on debenture. अरे सिंपल सा है भाई, इशू करने के, डिबेंचर इशू करने की भी तो कुछ कॉस्ट लगेगी ना। वो होता है मतलब मान लो एक तुम्हारी तुम तुम्हारी जो कंपनी है ना, तुम डिबेंचर इशू करना चाह रहे हो, अब तुम्हें एक बंदा तो ढूंढना पड़ेगा ना जो तो डिबेंचर के पैसे देगा, जो डिबेंचर खरीदेगा, सो उसको ढूंढने के भी कोई पैसे लग जाएंगे, वो हो जाएगा अपना फ्लोटिंग एक्सपेंस, इशू एक्सपेंस, ठीक है ना। Interest is payable every year, ये तो तुम्हें पता ही होगा, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। टोटल कॉस्ट, अब देखो तुम खुद ही दिमाग लगाओ, अपन यार एक डिबेंचर इशू कर रहे हैं या फिर कुछ भी चीज़ अपन इशू कर रहे हैं, इक्विटी शेयर इशू कर रहे हैं, इक्विटी तो नहीं मतलब डिबेंचर इशू कर रहे हैं या फिर कोई लोन दे रहे हैं, तो अपने पास उसमें एक्सपेंसेस क्या लग रहे हैं, टोटल कॉस्ट क्या लग रही है। सबसे पहले अपनी लग रही है इंटरेस्ट की, जो कि अपनी हर साल लग रही है, मतलब पर एनम इंटरेस्ट अपना पर एनम हर साल लग रहा है, ठीक है ना। बाकी कॉस्ट है अपनी फ्लोटिंग एक्सपेंसेस, अगर लॉस ऑन इशू माइनस कर देंगे प्रीमियम, अगर प्रीमियम पे इशू कर रहे हैं, अब तुम सोचोगे यार ये प्लस लॉस माइनस प्रीमियम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अपन कॉस्ट निकाल रहे हैं इसलिए, ठीक है ना। फिर अपना लॉस एंड रिडेम्पशन ये सब हो रहा है। अब ये क्या है, ये वन टाइम लग रही है, एक बार ही तो लग रही है, या तो स्टार्टिंग में लग रही है या एंड में लग रही है, ये तो है नहीं ये हर साल लग रही है। तो अपन की टोटल कॉस्ट देखा जाए ना, अपन ने, मैंने तुम्हें पहले ही बताया cost of capital किस पे निकालेंगे अपन, परसेंटेज बेसिस पे, तो अपना इंटरेस्ट है तो पर एनम ले लेंगे। अगर ये अपने पास ये वाले एक्सपेंसेस है तो ये तो वन टाइम एक्सपेंसेस है, इसको अपन नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड कर देंगे, सिंपल सा, ठीक है ना। अब है अपनी मेन चीज़ फॉर्मूला, इसमें तुम्हारा फॉर्मूला ही है मेन, ठीक है ना। अब है अपना इररिडीमेबल डिबेंचर, ये सब तुम्हें पता ही होंगे यार, रिडीमेबल क्या होते हैं, रिडीमेबल क्या होते हैं, ठीक है ना, सिंपल सा है। इररिडीमेबल डिबेंचर है तो अपना सिंपल सा फॉर्मूला आ जाएगा, cost of debenture equals to I into one minus T divide by net proceeds into hundred. I क्या है, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट को वन माइनस टैक्स, मतलब ये क्यों कर रहे हो, क्योंकि भाई इंटरेस्ट के बाद अपन वन माइनस टैक्स आता है ना, तो इंटरेस्ट अपन one minus tax after interest अपन को कितने देने पड़ रहे हैं। देखा जाए तो मान लो इंटरेस्ट की अपन कंपनी, अपन कंपनी है, अब अपन इंटरेस्ट से अपन को फायदा मिल रहा है, मान लो इंटरेस्ट जितना ज़्यादा फायदा उतना ज़्यादा। अब तुम लोग सोचोगे यार ये कैसे, ये अपने को टैक्स के सेंस में मिल रहा है, क्योंकि अपन इंटरेस्ट ज़्यादा होगा तो अपना ई बी I T और कम हो जाएगा, जिससे अपन को टैक्स कम देना पड़ेगा, तो वहाँ पे टैक्स सेविंग हो जाएगी। इसलिए तो अपन को डिबेंचर ज़्यादा इशू करने में टैक्स सेविंग हो जाती है इंटरेस्ट की।
इंटरेस्ट की वजह से टैक्स सेविंग हो जाती है। ज़्यादा डिबेंचर्स ज़्यादा इंटरेस्ट, उसकी वजह से ई बी I T से ज़्यादा लेस होगा तो ई बी टी आएगा, फिर टैक्स अपना कम लेस होगा, इसलिए, ठीक है ना। इसलिए अपन को जो इंटरेस्ट है उसको वन माइनस टी से मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे नेट प्रोसीड। अब नेट प्रोसीड क्या होता है भाई, तुम कंपनी हो, तुमने डिबेंचर इशू करे, सारे जो भी एक्सपेंस लग रहे हैं सारे कट के अपने हाथ में कितने रुपए आए वो है अपना नेट प्रोसीड, सिंपल सा, ठीक है ना। फिर है अपना रिडीमेबल डिबेंचर, सिंपल सा फॉर्मूला है, रिडीमेबल भी है तो आई जो इंटू वन माइनस टी, ये तो ऊपर था ही। फिर कर देंगे अपन जो मैच्योरिटी वैल्यू है ना, मैच्योरिटी वैल्यू में से माइनस कर देंगे नेट प्रोसीड्स को डिवाइडेड बाय एन, एन तो सिंपल सा नंबर ऑफ ईयर्स, एम वी मतलब मैच्योरिटी वैल्यू, मतलब जब अपनी मान लो पाँच साल का डिबेंचर्स का पीरियड है तो पाँच साल बाद अपन को उस डिबेंचर के कितने पैसे देने पड़ेंगे, अपन कंपनी के कितने पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है ना। और नीचे अपन कर देंगे market value plus net proceed divide by two और इंटू हंड्रेड, सिंपल सा। बाकी चीज़ें मैंने लिख रखी है, interest, net proceed, net proceeds अब कैसे निकाल सकते हैं, अमाउंट रिसीव्ड ऑन डिबेंचर मतलब जो फेस वैल्यू उसमें से डिस्काउंट लेस कर दो, इशू एक्सपेंस, मतलब सिंपल सा हाथ में कितना रुपया आया वो लिखना है, ठीक है ना। If information of net proceeds is not given then take, अगर नेट प्रोसीड की तुम्हारे को इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी, अब देखो एक चीज़ मैं तुम्हें खतरनाक चीज़ बताता हूँ, तुम्हारे सारे आंसर सही जाएंगे। अगर वो पूछे ना कि करंट कॉस्ट ऑफ डिबेंचर बताओ, करंट, करंट झटका लग जाना चाहिए तुम्हें करंट सुनते ही, करंट कॉस्ट ऑफ डिबेंचर या फिर एग्जिस्टिंग कॉस्ट ऑफ डिबेंचर बताओ, एग्जिस्टिंग या फिर करंट, तब तुम्हारे को मार्केट प्राइस लेनी है, याद रखना, ठीक है ना। अगर इन्फॉर्मेशन नहीं गिवी याद मार्केट प्राइस लेंगे नेट प्रोसीड्स, अगर इन्फॉर्मेशन नहीं है तो बोल रहे हैं ये, ठीक है ना। अगर नेट प्रोसीड्स ही नहीं दे रखा तुम्हारे को तब तो तुम्हारे को मार्केट प्राइस लेनी है, ठीक है ना। और जो मैंने वो बात बताई ना, ज़रूर से लिख लेना तुम तो, मार्केट वैल्यू और कुछ भी समझ नहीं आया पीछे करके देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट वैल्यू वो मैच्योरिटी वैल्यू, मैच्योरिटी वैल्यू या फिर रिडम्पशन वैल्यू, ठीक है ना। अब वही सिंपल सा है कि अपन को रिडम्पशन पे कितना पैसा मिल जाएगा, वो यही है, ठीक है ना। फिर अपने पास क्वेश्चन सिंपल सा, ये तुम लो पॉज करके मैं जो बोलता हूँ वो लिखना और फिर क्वेश्चन सॉल्व कर लो पॉज करके, और फिर वीडियो आगे देखना, इससे ही तुम्हारे को ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि एफ एम में भाई प्रैक्टिस तुम्हें पता ही कितनी इंपॉर्टेंट है। एक्स लिमिटेड इशू करा nine thousand twelve percent debentures of rupees hundred each at a discount of five percent, issue expenses है फोर परसेंट, कैलकुलेट करना है K D cost of debenture. Video को पॉज करके हैंड टू हैंड कैलकुलेट करो, कैलकुलेटर से ही कर लो भाई, आराम से हो जाएगा, बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है ना। सो आंसर अपना सिंपल सा है, फॉर्मूला लगा कि thirteen point eighteen percent answer आ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एक है अपने पास रिडीमेबल वाला, मैं वापस क्वेश्चन बोल देता हूँ, ये भी सॉल्व कर लो। Twelve thousand twelve percent debentures of rupees hundred each at a discount of six percent repayable after five years at a premium of twelve percent, issuing price two percent, calculate करना है के डी, ठीक है ना। सिंपल सा है, पॉज करके वापस कर लो। सो इसका आंसर अपन का फॉर्मूले पे सीधा पुट हो जाएगा और fifteen point six eight percent आ जाएगा। सबसे बढ़िया क्वेश्चन तुम्हारे को इलस्ट्रेशन में मिलेंगे, वो ज़्यादा बढ़िया रहेंगे मेरे हिसाब से, ठीक है ना। फिर अपना tax saving on interest on debenture, जो मैंने तुम्हारे को वहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया था कि इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर से अपन को deductible expense from income tax point of view tax saving हो जाती है।
इसलिए only one minus T all formula same, ठीक है ना। सबके अंदर तुम्हारे को वन माइनस टी करना है इंटरेस्ट के साथ, ध्यान रखना इंटरेस्ट के साथ। डिबेंचर होता है interest, debenture interest, debenture interest. अब तुम खुद ही सोचो प्रेफरेंस शेयर है, प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, तुम्हारे को हमेशा इनकम स्टेटमेंट याद रखना दिमाग के अंदर। इनकम स्टेटमेंट में ई बी आई टी में से अपन ने इंटरेस्ट लेस करा तो उस पर अपन को टैक्स सेविंग का फायदा मिल रहा है। अब प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड तुम कितना ही दे दो, कितना कम दे दो, कितना ज़्यादा दे दो, उससे टैक्स पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो उसमें वन माइनस टी का एडजस्टमेंट नहीं होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। Cost of preference share same as debentures except, अब देखो कॉस्ट ऑफ डिबेंचर में इंटरेस्ट तो दे नहीं रहे, डिविडेंड दे रहे, तो बस वहाँ पे इंटरेस्ट की जगह डिविडेंड लिख देना, बाकी सेम फॉर्मूला है, नो टैक्स सेविंग, वो जो तुम्हें मैंने अभी एक्सप्लेनेशन दे दिया। प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड देखो टैक्सेशन के बाद आ रहा है ना, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बाद आ रहा है, तो वो तो कितना ही दोस्त से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। सो अपना फॉर्मूला बिल्कुल सेम ही है, बस आई की जगह डी हो जाएगा और वन माइनस टी नहीं होगा। मेन चीज़ है तुम्हारे को वो कॉन्सेप्ट भी ध्यान रहे, ठीक है ना। और K D K P, Y T M method, yield to maturity method, जो कि मैंने तुम्हारे को इन्वेस्टमेंट डिसीजन की बहुत ही शानदार डाली है, सच बता रहा हूँ बहुत शानदार रिवीजन हो जाएगा। चाहे तो मैं बता रहा हूँ बस एक बार वो वीडियो देख लो भाई मेरी, मतलब मैं चाह रहा हूँ कि तुम एक बार देख लो वो वीडियो, मज़ा आ जाएगा तुम्हें। पहले डाल रखा है तुम्हारे को प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सर्च मार दो एफ एम का मेरे चैनल के नाम के साथ में, आराम से आ जाएगा। कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालेंगे, देखो कॉस्ट ऑफ इक्विटी है मेन। अब इसमें भी अपने पास पांच मॉडल है, लेकिन अपना सबसे काम का है तीन मॉडल जो मैं तुम्हें बता दूंगा, तीसरे और चौथे बहुत ईजी है। अर्निंग मॉडल सिंपल है, अर्निंग की ई निकालेंगे, E P S divide by P zero into hundred. E P S क्या होता है, अर्निंग पर शेयर, वही भाई ये तो इनकम स्टेटमेंट में तुमने बनाया ही होगा, मैंने लीवरेज की भी डाल दी है तो वो भी तुम चेक कर लेना। फिर है ई से होता है अपना ई पी एस, ये अपना E P S divide by P zero. अब देखो बहुत ही ध्यान से सुनना, पी जीरो क्या होता है। पी जीरो अगर अपने पास ओल्ड इक्विटी शेयर है, पुराने इक्विटी शेयर पड़े हैं, कोई भी नया इशू नहीं करे, तो जो ओल्ड इक्विटी शेयर है ना, जो उनका आज के समय पे current market price of each equity share, आज के समय पुराने शेयर है उनका जो आज के समय पे मार्केट प्राइस चल रहा है ना वो लेंगे, और पी जीरो न्यू शेयर्स अगर अपन ने न्यू शेयर इशू करे तो उनका नेट प्रोसीड लेंगे, सिंपल सा, ठीक है ना। फिर अपना dividend model D zero divide P zero into hundred. D zero क्या होता है, एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ मैं तुम्हें, जीरो और वन। सी जीरो का मतलब होता है करंट पीरियड, वन का मतलब होता है नेक्स्ट ईयर। सिंपल सा समझना, जीरो का मतलब करंट पीरियड, वन का मतलब नेक्स्ट ईयर। एक चीज़ याद रखना हमेशा, डिविडेंट और टैक्स, डिविडेंट और टैक्स इस साल का अगले साल देना पड़ता है या मिलता है, जो भी तुम मानो, ठीक है ना। मतलब वो इन्वेस्टर कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, इस साल का अगले साल मिलता है, ठीक है ना। सो तुम्हारे को कहीं पे भी दिखे ना next year dividend expected dividend, तो वहाँ डी वन होता है, वो डी वन मतलब नेक्स्ट ईयर, जो मैंने बोला ध्यान से सुनना। एक्सपेक्टेड डिविडेंड तो वो भाई एक्सपेक्टेड है, मतलब बाद में अपन को मिल सकता है, तो वो नेक्स्ट ईयर है डी वन, ठीक है ना। D zero last dividend paid by company, last dividend मतलब लास्ट ईयर नहीं, लास्ट डिविडेंड मतलब डी जीरो, और जो करंट ईयर का, भाई मेरे को ये बताओ लास्ट ईयर का डिविडेंड क्या होगा, डी जीरो। करंट ईयर का डिविडेंड हो गया क्या होगा, करंट ईयर का डिविडेंड क्या होगा, डी वन। अब तुमने बोला कि यार अगले साल का तो डी वन होता है तो करंट ईयर का क्यों, करंट ईयर का ही तो डिविडेंड अपन को अगले साल मिलेगा, मिलने वाला अगले साल है, है करंट ईयर का डिविडेंड, तो ये पूरा डी वन है। करंट ईयर का डिविडेंड डी वन और मिलेगा अगले साल, मतलब अगले साल में स्टार्टिंग के महीने में मिल जाता है, तुमने लॉ के अंदर पढ़ा ही होगा। सो वो अपना रिसीव्ड होता है उस टाइम, तो वो भी डी वन ही होता है। एक्सपेक्टेड डिविडेंड आया ना तो अब समझना ये चीज़, ठीक है ना। सबसे इंपॉर्टेंट मॉडल है ग्रोथ मॉडल, और एक मैं तुम्हारे को कैलकुलेटर का भी नीचे बताऊंगा, बहुत सही रहेगा, ठीक है ना। सिंपल सा फॉर्मूला इसका D one divide by P zero into hundred plus करना है, यहाँ पे प्लस मल्टीप्लाई मत कर देना, जी परसेंट, ठीक है ना। पी जीरो अपना मैंने पहले बता ही दिया था, सेम ही रहेगा। जी का मतलब है यहाँ पे जी क्या है, ये growth rate, D one, D one क्या एक्सपेक्टेड डिविडेंड, मतलब डी जीरो में प्लस कर देंगे ग्रोथ रेट। सिंपल सा डी वन मतलब अपन अगले साल या फिर करंट ईयर में इस बार मेरे को क्या डिविडेंड मिलेगा, तो पिछले साल क्या डिविडेंड मिला था और कंपनी किस हिसाब से ग्रो कर रही है, दोनों को प्लस करा तो सिंपल सा आ गया अपना डी जीरो, ठीक है ना। एक क्वेश्चन है सॉल्व करना, मैं तुम्हारे को बोलता हूँ, मेरी हैंड राइटिंग इतनी अच्छी है तो तुम्हें समझ आएगी नहीं, ठीक है ना। सो लिखना मेरे साथ, current market price equity share की दे रखी है one fifty rupees, last dividend paid by company दे रखा है ट्वेल्व रुपीज़, ग्रोथ रेट दे रखी है सिक्स परसेंट। आंसर निकाल लो वीडियो पॉज करके, वरना कोई मतलब नहीं रहेगा। कैलकुलेटर पर सॉल्व कर लो, इतना ईजी सा तो ही। तो इसका आंसर आ जाएगा fourteen point four eight percent, simple सी कैलकुलेशन है ये अपनी। अब है how to calculate growth rate, जो ग्रोथ रेट है जी है वो कैसे कैलकुलेट होगा। सो जी के अपने पास दो फॉर्मूले रहेंगे। सबसे पहला है B into R. B into R क्या होता है, बी होता है अपना रिटेंशन रेशियो। रिटेंशन रेशियो मतलब rate at which profit retain, मतलब one minus dividend pay out ratio. अपन ने कमाया अर्निंग पर शेयर बीस रुपये, मतलब प्रति शेयर अपन ने बीस रुपये कमाए, तो ग्रोथ रेट जी बी क्या है इसके अंदर रिटेंशन रेशियो, बीस रुपये मैंने पर शेयर कमाए जिसमें से मैंने पंद्रह रुपये रख लिए और पाँच रुपये डिविडेंड में दे दिया, तो पंद्रह रुपये मैंने रखे ना, तो पंद्रह divided by twenty into hundred कर देंगे, वो अपना आएगा बी का परसेंट, और आर आएगा अपना इंटरनल रेट या फिर एक्चुअल रेट ऑफ रिटर्न, जो कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन में मैंने बहुत ही अच्छे से बताया है। इसमें तो तुम्हें जितना किया दे ही रखा होगा, और बाकी तुम्हारे को बहुत ही डिटेल में जाना है तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन में फुल बताया, ठीक है ना। सो इसमें सिंपल सा फॉर्मूला, अब देखो one minus dividend pay out ratio भी इसका फॉर्मूला हो सकता है। बी का मतलब सिंपल सा है, बीस रुपये अपना अर्निंग पर अर्निंग पर शेयर में से कितना रुपये कंपनी खुद के पास से रिटेन कर रही है, सिंपल सा, ठीक है ना। दूसरा है अपन को कैसे निकाल सकते हैं ग्रोथ रेट। अगर अपने को ट्रेंड दे रखा है कि ईयर वन टू थ्री फोर ऐसे डिविडेंड दे रखा है, ग्रोथ रेट दे रखा है, देखो सिंपल सा है, अपन एवरेज ग्रोथ रेट करते हैं, लेकिन ये बेकार चीज़ है। अपन को क्या फॉर्मूला लगाना है, first year growth rate divide by last year growth rate. मतलब फर्स्ट ईयर में क्या ग्रोथ रेट थी, लास्ट ईयर में क्या ग्रोथ रेट थी, वो नहीं, फर्स्ट ईयर में क्या डिविडेंड दिया था और लास्ट ईयर में क्या डिविडेंड दिया था। तुम्हारे को निकालना है जी परसेंट। तुम्हारे को ये दे रखा है ट्रेंड की ईयर वन में ऐसे थे, डिविडेंड ऐसे थे, सिंपल सा ये दे रखा है ईयर वन में इतना, year one two three one two six दे रखे है, डिविडेंड दे रखा है उनके, ये ग्रोथ रेट वाली टेबल भूल जाओ, ठीक है ना।
ये दो दो कॉलम दे रखे तुम्हें दो चीज़ें। अब तुम्हारे को सिंपल सा करना है, फर्स्ट ईयर का डिविडेंड करना है लास्ट ईयर डिविडेंड से डिवाइड। अब एक और चीज़ बताता हूँ जहाँ पे बहुत बच्चे गलती कर सकते हैं, क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ मैं। लास्ट ईयर का डिविडेंड मतलब डी जीरो है, यहाँ पे ध्यान रखना, डी जीरो मतलब last year dividend D zero होगा, इसमें कभी भी प्लस जी परसेंट मत कर देना, मतलब डी वन मत ले देना कभी भी, ठीक है ना। So first year dividend divide by last year dividend. अब मान लो कुछ भी आया ना, जो तुम्हारे पास आया उसको तुम्हारे को प्रेजेंट वैल्यू का जो फॉर्मूला है ना उससे इक्वेट कर देना है। मतलब जैसे zero point six two one आया तो इसको zero point six two one equals to one divide by one plus R whole raise to power N. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे ज़्यादा, ठीक है ना, जहाँ पे बहुत सारे बच्चे गलती करेंगे। अब बताओ इसमें एन क्या लोगे तुम, एन ले लोगे तुम इसमें छः, लेकिन अपन ग्रोथ रेट निकाल रहे हैं तो अपना पैसा कितना बढ़ रहा है, तो फर्स्ट ईयर में तो उतना ही है ना, फर्स्ट ईयर में बढ़ा थोड़ी है। फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर में जाओगे तब अपने पास प्लस हुआ है, फिर ऐसे सेकंड ईयर से थर्ड ईयर में प्लस हुआ है, फोर्थ से फिफ्थ, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ, फिफ्थ से सिक्स, ऐसे अपना टोटल छः साल में बढ़ा कितना है पैसा, कितनी ग्रोथ हुई है, तो पाँच साल की ही तो ग्रोथ हुई है, पाँच टाइम्स पैसा, मतलब टाइम्स इन सेंस मतलब पाँच बार अपना पैसा ग्रोथ आया है, ग्रोथ बढ़ा है, ठीक है ना, पाँच बार अपना पैसा बढ़ा है, सिंपल सा, ठीक है ना। सो इसमें अपन एन लेंगे, जो भी नंबर ऑफ ईयर्स है ना उसमें तुम माइनस वन कर सकते हो अगर रटने के हिसाब से देखो, और कॉन्सेप्चुअली देखो तो पैसा बढ़ा कितना है। फर्स्ट से सेकंड ईयर में गया तो दस से ग्यारह हो गया, सेकंड से थर्ड ईयर में गया तो बारह पॉइंट वन हो गया, थर्ड से फोर्थ में गया, ऐसे कितना बढ़ा है तो वो लेंगे अपन एन, तो इसमें आएगा पाँच, और एन देख लो इधर पाँच आ गया और इक्वेट कर दिया अपन ने zero point six two one. अब अपन इसको जो एन दे रखा है ना फाइव, उसको अपन वन डिवाइड बाय एन कर देंगे, फाइव कर देंगे, ठीक है ना। इसको सॉल्व कैसे करना है मैं तुम्हें वो बता देता हूँ एक बार। जो भी तुम्हारे पास ये दे रखा है ना zero point six two one, इसको बारह बार रूट करना है, माइनस करना है, वन डिवाइड बाय करना है फाइव, प्लस करना है वन, और इंटू इक्वल्स टू बारह बार दबा देना, तुम्हारा आंसर आ जाएगा। और आर जो होगा ना वो तो होगी तुम्हारी ग्रोथ रेट, जो कि होगी zero point zero nine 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 six, जो कि ये एग्जाम्पल के हिसाब से है, ठीक है ना। एक तुम क्वेश्चन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लो बहुत ही सिंपल सा। करंट मार्केट प्राइस दे रखी है इक्विटी शेयर ढाई सौ रुपये, कंपनी ने डिविडेंड दिया है लास्ट सिक्स ईयर में, जो कि है इंक्रीज हुआ है ट्वेल्व टू ट्वेंटी फाइव। तो मेरे को के ई निकालना है, ऊपर वाला फॉर्मूला लगा के आराम से निकाल लो, ठीक है ना। और आंसर दे रखा है इसमें के ई दे रखा है twenty seven point three nine one percent और आर अपना दे रखा है fifteen point eight one percent, R मतलब वही अपना जी परसेंट, ठीक है ना। अब अपना C A P M method, capital asset pricing model, भाई सबसे ईजी, मतलब पता नहीं इसमें तो इतना ईजी है कि मेरे हिसाब से तो ये भाई किसी एट्थ नाइन्थ क्लास के बच्चे को ही बताओ ना उसको भी आ जाए। As we know equity share is riskier than other capital, due to risk investor of equity share depend extra returns, मतलब demand extra returns.
Apart from normal return as premium for risk, भाई इक्विटी शेयर मान लो तुम इन्वेस्टर, मैं कंपनी, तुम हो इन्वेस्ट वो इक्विटी शेयर वाले, भाई इतना तो रिस्क ले रहा हूँ, तुम capital भी नहीं दोगे, उसके बाद भी मैं रिस्क ले रहा हूँ, तुम्हें पैसे दे रहा हूँ, तो मेरे को एक्स्ट्रा रिटर्न चाहिए। मतलब तुम जो नॉर्मल रिटर्न देते हो ना उससे भी एक्स्ट्रा रिटर्न दो, जिसमें मतलब प्रीमियम फॉर रिस्क दो, जो ज़्यादा रिस्क ले रहा हूँ ना उसका प्रीमियम चाहिए मुझे, ठीक है ना। To attract investor company has to pay return as per expectation of such investor which become cost of company. भाई तुम लोग आए यार दस परसेंट तो मिलता ही है, लेकिन यार एक तो ये लोग इक्विटी शेयर ले रहा हूँ मैं, अब पता नहीं यार ये मेरा पैसा ना दे ना दे, इसलिए मेरे को पंद्रह परसेंट चाहिए, मेरे को पाँच परसेंट प्रीमियम का चाहिए। तो तुम मेरे को बोल रहे हो भाई पाँच परसेंट प्रीमियम का चाहिए मुझे, अब तुमने मांगा, मैं मना कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे को तो तुमसे पैसे लेने हैं, मैं कंपनी हूँ, तुम इन्वेस्टर हो, तो इसलिए वो मेरे लिए cost of capital हो जाएगी, मतलब मुझे तुम्हें पंद्रह परसेंट देना पड़ेगा जो कि मेरे लिए कॉस्ट हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखो इसके अंदर फॉर्मूला क्या है, के ई निकालने का है risk free rate of return R F plus B bracket में rate of market rate of return minus free rate of return. R F क्या है यहाँ पे, risk free rate of return, जो कि मतलब risk free rate of return. अब भाई तुम लोग दस परसेंट तो तुम्हारे को मिल ही रहा है, तुम बोल रहे हो यार दस परसेंट, मतलब अज्यूम कर लो दस परसेंट, या मैं एक सेफ जगह पे इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मेरे को उधर दस परसेंट तो रिटर्न मिल ही रहा है, लेकिन तुम बोल रहे हो भाई मैं तुम्हें पैसे दे तो दूँगा, लेकिन यार उधर सेफ जगह ही मेरे को दस परसेंट मिल रहा है, तो तुम्हारे को क्यों दूँ मैं पैसे, तुम या तो मेरे को एक्स्ट्रा दो रिटर्न। तो जो आर एफ होता है ना, risk free rate of return, मान लो मैंने बैंक एफ डी में या फिर गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करा, वो तो रिस्क फ्री है और वहाँ पे भाई मेरे को इतना रेट ऑफ रिटर्न मिल ही रहा है नॉर्मल, तो मेरे को उस वो जो रिटर्न है ना वो है risk free rate of return. Market rate of return क्या है, जो मार्केट में मैं पैसा लगाऊँ जैसे शेयर्स वगैरह में, तो वहाँ पे मेरे को कितने का रिटर्न मिल रहा है, और R M minus R F कर देंगे तो प्रीमियम फॉर रिस्क, जो मैं एक्स्ट्रा रिस्क ले रहा हूँ ना उसका प्रीमियम रेट है, और बी का मतलब है बीटा, जो कि मैंने तुम्हारे को इन्वेस्टमेंट डिसीजन का, इन्वेस्टमेंट नहीं लीवरेज वाला चैप्टर देखोगे ना उसमें तुम्हारे को समझ आ जाएगा, उसमें समझा है बीटा मतलब है मेजरमेंट ऑफ रिस्क, जीरो से वन है तो लो रिस्क, वन से ज़्यादा वन है तो नॉर्मल रिस्क, वन से ज़्यादा है तो हाई रिस्क, ठीक है ना। सिंपल सा फॉर्मूला है बिल्कुल, तुम्हारे को सीधा दिया होगा। अब एक तुम खुद कर सकते हो, बैंक एफडी दे रखा तुम्हारे को सात परसेंट, मार्केट रेट दे रखा बारह percent, beta of the company दे रखा one point four percent, calculate करना है तुम्हें के ई, ठीक है ना। सिंपल से तुम कैलकुलेट कर सकते हो, राइट में ही आंसर लिख रहा है, इस बार तो मैं नीचे छुपा भी नहीं सकता, तो फोर्टीन इसका आंसर है, ठीक है ना। एक और है तुम्हारे पास मार्केट रेट दे रखा है thirteen point five percent, premium for risk दे रखा है five point two percent, beta दे रखा है वन पॉइंट फाइव, कैलकुलेट करना है तुम्हें cost of equity. So simple सा तुम निकाल सकते हो सिक्सटीन पॉइंट वन परसेंट। अब अपना रियलाइज्ड यील्ड अप्रोच देखो, In this method, K is calculated on the basis of return actually given by company to shareholder in past few years. It is based on trial and error. देखो ये जो रियलाइज्ड यील्ड अप्रोच है ना, ये तुम इन्वेस्टमेंट डिसीजन की मैंने वीडियो डाल रखी है भाई, वो ज़रूर चेक करना, बहुत ही शानदार है। उसमें सैंतालीस मिनट में मैंने तुम्हारे को पूरा बता रखा है अच्छे से। उसके अंदर तुम्हारे को एक मिलेगा I R R method, same वही मेथड है, वो तुम्हें आता होगा ना ये वाला, इसके सीधा क्वेश्चंस कर सकते हो तुम, वाला मेथड कर लो और इसके सीधा क्वेश्चन कर लो, सेम है, ठीक है ना।
तो उसी चैप्टर में ये बस इसकी बात। कॉस्ट ऑफ रिटेन्ड अर्निंग्स क्या है, के आर। देखो रिटेन्ड अर्निंग का मतलब क्या होता है, रिजर्व्स और undistributed profits, no direct cost but opportunity cost. If company distributes such amount to in equity shareholder then they can have extra money which can be invested somewhere. Simple सा है। रिटेन्ड अर्निंग्स क्या है, अरे रिटेन्ड अर्निंग भाई वही सिंपल सी है जो अपन बी निकालते हैं ना ग्रोथ के फॉर्मूले में बी, कि अपन ईपीएस में से कितना पैसा खुद के पास रख रहे हैं वो है। अब उस पैसे का अपन क्या कर सकते हैं, फर्दर कोई कंपनी को किसी भी चीज़ में इन्वेस्ट करना हो तो उसमें कर सकते हैं, ठीक है ना। Can be retained such profit then equity share losing opportunity loss, now it is moral responsibility to compensate such loss. देखो सिंपल सा एक चीज़, अब अपन क्या है पैसे रख रहे हैं अपने पास, अब डिविडेंड दे नहीं रहे अपन लोग, अब इक्विटी शेयर यार मैंने पैसा दे तुम डिविडेंड ही नहीं दे रहे पूरा और खुद रख रहे हो, सो मेरे को भाई पैसे दो। इक्विटी शेयर वाला बोल रहा है भाई मुझे पैसे दो, तुम लोग मतलब कमा रहे हो बीस रुपये, पंद्रह रुपये खुद रख रहे हो, पाँच रुपये मुझे दे रहे हो, पैसा पूरा मेरा लगा हुआ। फिर कंपनी बोल रही है भाई रुक जा रुक जा हम तेरे को दे रहे हैं, ठीक है ना। सो कंपनी कंपनसेट करेगी उस लॉस को। अब अपन को निकालना है cost of retained earning. Retained earning रखने से क्या कॉस्ट है, ठीक है ना। सो के आर अपन निकालेंगे, के के आर अपन निकालेंगे K E into one minus T D one minus B. T D क्या है, पर्सनल इनकम टैक्स, और बी क्या है, ब्रोकरेज रेट। भाई बहुत ही ध्यान से एक सोचना, अब मैं जो बोलूँ, ठीक है ना, तुम हो इन्वेस्टर, मैं हूँ कंपनी, मैंने कमाए बीस रुपये, मैं बोल रहा हूँ पंद्रह रुपये मैं मेरे पास रख रहा हूँ, पाँच रुपये तुझे दे रहा हूँ। तुमने बोला भाई मेरे को बीस रुपये चाहिए, मैंने बोला चल ठीक है तू इतना लड़ रहा है तो बीस रुपये ले ले, मैंने तेरे को मतलब मैंने तुम आप तुम लोगों को बीस रुपये दे दिए, ठीक है ना। अब तुम लोग खुश हो गए, चलो भाई पूरे बीस रुपये आ गए, ऐसा करता हूँ एक सेकेंड, बीस रुपये आ गए, अरे हट बे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आके मेरी डिविडेंड इनकम से मेरा टैक्स कट गया, सो माइनस करेंगे पर्सनल इनकम टैक्स रेट। फिर तुम चल कोई नहीं इनकम टैक्स कट गया, ऐसा करता हूँ इनको कहीं खरीद शेयर्स में लगा देता हूँ और क्या, या फिर कहीं इन्वेस्ट कर देता हूँ, तो शेयर्स में तुमने लगा दिए, अरे यार ब्रोकरेज भी लग गया, ब्रोकरेज रेट, तो ये आएगा माइनस बी। तो इस हिसाब से देखा जाए तो तुम इसको जो निकालोगे ना, अब जो निकालोगे इसको माइनस कर करके, वो होगा तुम्हारे को जो तुम एक्चुअली इन्वेस्ट कर रहे हो, तो मैं सीधा तुम्हें वही दूँगा ना, क्योंकि तुम्हारे भी वो चीज़ें लगेगी, तो मैं तुम्हारे को सीधा, मेरे लिए अगर देखा जाए ना तो तुम्हारे को दे, तुम्हारे पास कितना यूज़ आता वो मेरी कॉस्ट होगी, ठीक है ना, सिंपल सा। फिर है रीज़न फॉर माइनस अर्निंग में से डिविडेंड। देखो सिंपल सा ही मैंने एग्जांपल से बता रखा है, अर्निंग सौ रुपये, डिविडेंड दिया चालीस रुपये, रिटेन अर्निंग हो गई अपनी साठ रुपये। अगर मान लो मैं दे भी देता तो साठ रुपये में तुम्हारा दस परसेंट का इनकम टैक्स मान रखो, फिर ब्रोकरेज दो रुपये का लग जाता, तुम्हारे को नेट इन्वेस्टमेंट तुम करते बावन रुपये का, सिंपल सा। अब तुम क्वेश्चन करना, ठीक है ना। मार्केट प्राइस दे रखा है ईच इक्विटी शेयर का दो सौ पच्चीस रुपये, last dividend paid by company बीस रुपये, ग्रोथ रेट आठ percent, personal income tax rate दस परसेंट, ब्रोकरेज रेट तीन परसेंट। कैलकुलेट करना है तुम्हें के आर. इसके अंदर क्या करना है तुम्हारे को, सिंपल सा कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालना है और फिर अब तुम्हारे को के आर का फॉर्मूला लगाना है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं तुम्हें बता दूँ जो तुम्हारे पेपर में काम आएगी या फिर क्वेश्चंस करते हुए काम आएगी, मतलब देखो जब देखो के आर का फॉर्मूला और के ई का फॉर्मूला सेम ही है, ये पर्सनल टैक्स वगैरह ब्रोकरेज वगैरह तो इसमें क्वेश्चन में दे रखा है, वैसे एग्जाम्पल्स में तुम्हें इतना मिलेगा नहीं, मतलब इलस्ट्रेशन वगैरह जो बुक के होंगे उसमें तुम्हें इतना मिलेगा नहीं। सो तुम्हारे को देखा जाए ना के ई और के आर का फॉर्मूला इक्वल है। अब के ई में क्या है, पी जीरो अपन क्या ले रहे हैं, या तो नए इक्विटी शेयर हैं तो अपन ले रहे हैं मार्केट प्राइस ऑफ, मतलब नए इक्विटी शेयर हैं तो नेट प्रोसीड लेंगे, और पुराने इक्विटी शेयर, पूरे पुराने इक्विटी शेयर है तो मार्केट प्राइस ऑफ करंट, मतलब अभी क्या मार्केट प्राइस चल रहा है पुराने वाले का। सिंपल सा है, तुम जब वापस बोलता हूँ मैं तुम्हारे को, इक्विटी शेयर के ही ले रहे, के ही निकाल रहे हो ना, तो पी जीरो क्या लेंगे, अगर तुम्हारे नए इक्विटी शेयर हैं तो नेट प्रोसीड, पुराने इक्विटी शेयर हैं तो मार्केट प्राइस उन शेयर्स का। अब एक चीज़ बताओ, रिटेन्ड अर्निंग्स, रिटेन्ड अर्निंग्स मतलब अर्निंग पर शेयर का पार्ट, अर्निंग पर शेयर तुम कहाँ से पैसे कमा रहे हो, वो पुराने इक्विटी शेयर से, ना कि नए इक्विटी शेयर से। तो उस केस के अंदर हमेशा पी जीरो अपन मार्केट प्राइस लेंगे, ये हमेशा चीज़ ध्यान रखना, बाद में बहुत ज़्यादा तुम्हारे को इसमें बहुत सारी गलतियाँ कर सकते हो तुम, ठीक है ना। अगर कुछ भी समझ नहीं आया पीछे करके देख लेना। ओवरऑल cost of capital कैसे निकालेंगे, देखो ये तो बहुत ही बेकार सी चीज़ है, दूसरा देखते अपन। तुम्हारे को दे क्या रखा है, इक्विटी शेयर दे रखा है बीस लाख, प्रेफरेंस शेयर दे रखा है दस लाख, डेप्ट दे रखा है तीस परसेंट, तीस लाख सॉरी, और रिजर्व दे रखा है बीस लाख, ठीक है ना। अब तुम्हारे को चारों की कॉस्ट दे रखी है, के ई सोलह परसेंट, के पी चौदह परसेंट, के आर तेरह परसेंट, के डी नौ परसेंट। कैलकुलेट करना है के ओ, के ओ क्या होता है, ओवरऑल cost of capital, ठीक है ना। सिंपल सा ये नहीं है, ये वाला है। तुम्हारे को क्या करना है, सबसे पहले ये फॉर्मेट भी याद रखना। सबसे पहले तुम्हें लिखना है capital, क्या क्या capital है, equity share, preference share, debenture और रिजर्व। अमाउंट क्या दे रखा है, बीस लाख, दस लाख, तीस लाख, बीस लाख। अब इनको टोटल भी कर लेना अस्सी लाख। कि ये परसेंट तुम्हारे को दे रखा है कॉस्ट का परसेंटेज, वो भी तुम्हें लिख लेना। अब तुम्हारे को निकालना है सबसे इंपॉर्टेंट वेट। वेट कैसे निकालोगे, हर capital कितना है टोटल capital का, मतलब बीस लाख डिवाइडेड बाय अस्सी लाख जीरो पॉइंट टू फाइव, दस लाख डिवाइडेड बाय अस्सी लाख zero point one two five, तीस लाख डिवाइडेड बाय अस्सी लाख zero point three seven five. ऐसे तुम्हारे को वेट निकालना है कि हर जो स्पेसिफिक capital है वो टोटल capital का कितना वेट है उनका, ठीक है ना। और सिंपल सा है तुम्हारे को फिर जो वेट आया उसको सिक्सटीन मतलब के परसेंट से मल्टीप्लाई कर देना, तो तुम्हारा सिंपल सा जो आएगा उसको तुम्हें टोटल कर देना, वही होगा तुम्हारा के ओ परसेंट, तुम देख सकते हो आराम से। सबसे पहले अमाउंट निकाल, capital लिखी, अमाउंट के परसेंटेज, फिर निकालना है अपन को डब्लू वेट, वेट अपन सिंपल सा twenty lakh divide by eighty lakh, ऐसे करके तुम सिंपल सा निकाल के सबका निकाल के टोटल करके के ओ निकाल सकते हो, ठीक है ना। वेट अपना प्रपोर्शन, ये फालतू चीज़ है। अब सबसे मेन चीज़ है, कुछ चीज़ें अपन को ध्यान रखनी है, नोट्स हैं ये जो अपन को दिमाग में रखना है। KO can be calculated on the basis of book value as well as market value. जब तुम्हारे को क्वेश्चंस करोगे ना, तुम्हारे को के ओ है ना बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू दोनों पे निकालने को देगा, ठीक है ना, सिंपल सा। फिर अपना इक्विटी शेयर वगैरह देखो, इक्विटी अब तुम्हारे को जब मार्केट वैल्यू पे निकालना होगा ना तो तुम्हारे को मार्केट प्राइस भी देगा, लेकिन मार्केट प्राइस कभी भी रिटेन्ड अर्निंग नहीं देगा, क्योंकि रिटेन्ड अर्निंग की जो मार्केट प्राइस होगी ना वो तुम्हारी इक्विटी शेयर्स की मार्केट प्राइस में ऑलरेडी इंक्लूडेड होगी। ये चीज़ ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा ध्यान रखना ये चीज़, ये बहुत ज़्यादा आगे काम आएगी, इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है ना। जो अपनी रिटेन्ड अर्निंग की जो मार्केट प्राइस होगी ना वो इक्विटी शेयर की मार्केट प्राइस में ही इंक्लूडेड होगी, ठीक है ना।
फिर अपना के के are we need to separate, ये मैं तुम्हारे को एग्जाम्पल से बताता हूँ, वो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा तुम्हें, ठीक है ना। अब तुम्हारे को दे रखा है बुक वैल्यू इक्विटी शेयर दस रुपये की, दस रुपये का शेयर दस लाख रुपए, रिटेन अर्निंग दे रखी है सोलह लाख। अब market value of equity share दे रखी है थर्टी नाइन। भाई बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखना, फोकस मतलब तुम्हारा टेन एक्स दे दो आप, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है ना। और ये ऊपर जो लिख रहा है यही बता रहा हूँ मैं, एग्जांपल से तुम्हें अच्छे से समझ आ जाएगा। बुक वैल्यू दे रखी है मेरे को इक्विटी शेयर की दे रखी है दस लाख, रिटर्न अर्निंग की दे रखी है सोलह लाख। अब मार्केट प्राइस दे रखी है इक्विटी शेयर की थर्टी नाइन। अब तुम देखोगे कि यार मार्केट प्राइस रिटर्न अर्निंग की देने रखी है, क्योंकि मैंने ऊपर ही बताया कि जो मार्केट प्राइस रिटर्न अर्निंग की होती है वो इक्विटी शेयर के अंदर इंक्लूडेड होती है, ठीक है ना। तो इसको करेंगे कैसे, सबसे पहले टोटल मार्केट वैल्यू निकालेंगे। Market value of each equity share है थर्टी नाइन, दस रुपये की शेयर है एक लाख, दस लाख फेस वैल्यू मतलब टोटल वैल्यू है, तो अपने पास एक लाख इक्विटी शेयर है। थर्टी नाइन का एक लाख इक्विटी शेयर, तो मतलब टोटल मार्केट वैल्यू अपनी थर्टी नाइन लाख रुपीज़ की, टोटल मार्केट वैल्यू अपनी है थर्टी नाइन लाख रुपीज़ की। अब अपन ये इक्विटी share capital का कितना निकालेंगे, रिटर्न अर्निंग का कितना निकालेंगे। एक चीज़ मैं पूछता हूँ, ये निकाल क्यों रहे हैं, निकाल क्यों रहे हैं दोनों अलग अलग, क्योंकि अपन दोनों को उनकी उनकी कॉस्ट से मल्टीप्लाई करके टोटल करेंगे ओवरऑल cost of capital निकालने के लिए, ठीक है ना। कुछ भी समझ नहीं आया पीछे करके देख लेना, बहुत ही ईजी वे में सिंपल सा बोल रहा हूँ मैं, ठीक है ना। मार्केट वैल्यू निकाली अपन ने थर्टी नाइन लाख। अब अपन इसको डिवाइड करेंगे टेन रेशो सिक्सटीन के, टेन रेशो सिक्सटीन के, टेन रेशो सिक्सटीन में अपन थर्टी नाइन लैक्स को डिवाइड करेंगे। थर्टी नाइन के market value of each equity share को thirty nine into number of shares, तो अपना आ जाएगा थर्टी नाइन लाख, मतलब टोटल मार्केट वैल्यू अपने जितने भी आज शेयर्स हैं उनकी मार्केट वैल्यू टोटल है थर्टी नाइन लाख। इनको अपन बुक वैल्यू के रेशो में डिवाइड कर देंगे, मतलब टेन रेशो सिक्सटीन में डिवाइड कर देंगे, जिसका अपन हाफ टेन रेशो सिक्सटीन में अपन डिवाइड कर देंगे। इसके अंदर मैंने नीचे ही गलत लिख रखा हुआ है five ratio thirty, five divide by thirteen, तो इसका अपना आ जाएगा फिफ्टीन लाख और ट्वेंटी फोर लाख, ठीक है ना। सिंपल सा ऐसे तुम्हारा ये वाला हो जाएगा, मतलब सिंपल सा है। जो मार्केट वैल्यू होगी ना, ये नीचे में देखना तुम, ये हो सकता है मैं, मैंने five ratio thirteen, five divide by thirteen गलत लिखा है। थर्टी नाइन लाख को अपन टेन रेशो सिक्सटीन में डिवाइड करेंगे, टेन रेशो सिक्सटीन में, ठीक है ना। हम्म, टेन रेशो सिक्सटीन में ही ये डिवाइड होगा। उसके बाद है अपना note three, if information preference share. अब सुनो सुनो ध्यान से सुनो, एक और चीज़, प्रेफरेंस शेयर उसकी नहीं दे रखी, एक सेकंड रुको मैं एक बार कैलकुलेट कर लेता हूँ। तो thirty nine into ten divide by twenty six, fifteen lakh, ठीक है। सो ये फाइव डिवाइडेड बाई थर्टीन नहीं, फाइव डिवाइडेड बाई एट हो गया, यहाँ पे मैंने गलत लिख रखा है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है, तुम समझ जाना। थर्टी नाइन लाख को डिवाइड कर देंगे अपन टेन रेशो सिक्सटीन में, तो फिफ्टीन लाख आएगा और ट्वेंटी फोर लाख आएगा, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। इफ इन्फॉर्मेशन प्रेफरेंस शेयर, अब सुनो ध्यान से, प्रेफरेंस शेयर की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं ना, तो ना प्रेफरेंस शेयर की इन्फॉर्मेशन देते हैं वो, और ना ही साथ में वो लोग डिबेंचर की इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो क्वेश्चन में तुम्हें लिख रखा है ना, जैसे fourteen percent of preference share बीस लाख, तुम्हारे को क्वेश्चन में सिंपल सिर्फ यही लिख रखा है fourteen percent preference share capital of equals to बीस लाख, और बाकी कुछ भी नहीं दे रखा, ना रियलाइजेबल वैल्यू, नेट प्रोसीड, कुछ भी नहीं। तो इसका मतलब सिंपल से समझ जाना फोर्टीन परसेंट ही अपना केपी है। अब इसमें वन माइनस टैक्स क्यों नहीं करा, जो मैंने तुम्हें पहले बताया था, अपन कितना ही डिविडेंड दे, ज़्यादा दे कम दे जीरो दे, टैक्स पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और यही मान लो डिबेंचर होता, तुम खुद ही बताओ फोर्टीन परसेंट डिबेंचर होता बीस लाख, और ये बताओ क्या आता, फिर क्या रेट आती, फोर्टीन परसेंट डिबेंचर और टैक्स रेट है तीस परसेंट। ये कमेंट में बताना चलो तुम। फोर्टीन परसेंट डिबेंचर ट्वेंटी लाख और टैक्स रेट दे रखी है थर्टी परसेंट। अब बताओ के डी क्या आता, के डी कॉस्ट ऑफ डिबेंचर क्या आता, फोर्टीन परसेंट डिबेंचर बीस लाख रुपए के, टैक्स रेट थर्टी परसेंट, ठीक है ना। ये तुम्हें कमेंट में बताना है। If information of calculated K D, अब इसमें सिंपल सा है, के डी की नहीं दे रखी ना, मान लो बारह percent debentures K D equals to forty lakh और टैक्स रेट दे रखा है थर्टी परसेंट, तो वहीं अपन ट्वेल्व परसेंट तो ले लेंगे, लेकिन इस बार अपन ट्वेल्व को आफ्टर टैक्स कर देंगे वन माइनस टी, सो अपना आ जाएगा एट पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है ना। फिर मार्जिनल cost of capital, मतलब कोई भी तुमने extra cost of additional capital realised in business, मतलब तुम्हारे को थोड़ा और पैसों की जरूरत थी तो तुमने कोई भी और कॉस्ट जोड़ी ना तो वो जाएगी अपनी मार्जिनल cost of capital. और सिंपल सा है, जैसा तुम के ओ निकालते थे ना वैसे ही मान लो तुमने इक्विटी शेयर से दस लाख रुपए और लिए ना, तुम्हारी जो इक्विटी शेयर में जो तुम अमाउंट लिखते हो ना उसमें तुम दस लाख और लिख दोगे, बाकी सिमिलर फॉर्मूला मतलब सिंपल सा सेम वैसे ही निकालना है और कोई चेंज नहीं है, बस सिंपल सा मार्जिनल कॉस्ट, मतलब कोई एडिशनल अपन ने और भी capital ली और जिससे ली उस पर अपन इंटरेस्ट मतलब cost of capital लेंगे और वेट निकाल के टोटल कर देंगे, ठीक है ना। एक्सप्लिसिट और implicit cost actually paid K D K P K E, और वो है इम्प्लिसिट कॉस्ट मतलब actually not incurred but is in form of opportunity cost मतलब के आर.